इस ब्रह्मांड का सबसे बड़ा चमत्कार यह है कि हर चीज़ शून्यता से आती है और वापस शून्यता में चली जाती है। बाकी सब कुछ जिसे आप मैं आप कहते हैं, जिसे आप ये पृथ्वी कहते हैं, जिसे आप ये सौर मंडल कहते हैं, जिसे आप ये ब्रह्मांड या ये जगत या ये तारामंडल कहते हैं, ये सब बस अभिव्यक्तियाँ हैं। लेकिन हमें इन अभिव्यक्तियों में दिलचस्पी नहीं थी। हम इन रूपों का आनंद लेते हैं, इनका सम्मान करते हैं, पर हमारी दिलचस्पी ये जानने में है कि इन सब के स्रोत की प्रकृति क्या है। और हमने ये जाना कि स्रोत कोई चीज़ नहीं है, बल्कि ये शून्यता है। और ये किसी एक जगह पर नहीं है, बल्कि हर जगह है। तो हमने कहा शिव, जिसका मतलब है वो जो नहीं है। पर लोग इसे समझ नहीं पाए। वो एक रूप को ढूंढ रहे थे। तब उन लोगों ने जो बहुत गहन खोज में शामिल थे और जिन्होंने इन रूपों और उनकी प्रकृति को जान लिया था, क्योंकि उन्होंने उसे जान लिया था जो नहीं है, तो हमने उन्हें भी शिव कहा। तो आज जिन शिव की आप चर्चा करते हैं, जिन्हें इस धरती पर पूजा जाता है, उन्हें पूजा की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो बिना किसी रुचि के बैठे हैं। वो ऐसे नहीं हैं जो आपके किए गए गुणगानों से या इसकी या उसकी भेंटों से प्रभावित हो जाएँ। वो बस ऐसे ही बिना रुचि के बैठे हैं। यही कारण है कि उनका और ज़्यादा उचित वर्णन होगा आदि योगी। शिव यानी वो जो नहीं है, क्योंकि वो जो नहीं है उसे देखा, सुना, सूंघा और छुआ नहीं जा सकता। तो वो जिसने इस तत्व को जान लिया, हम उसे भी शिव कहते हैं, क्योंकि जिसने इस तत्व को जान लिया वो वहाँ तक पहुँचने का एक द्वार बन जाता है। देखिए, जब आप कहते हैं मेरा घर, जब आप सोचते हैं कि अरे मैं अपने घर जा रहा हूँ, तो आप उन सारे कमरों या बाथरूम या टॉयलेट या पीछे वाले दरवाजे या किचन के बारे में नहीं सोचते। नहीं, वो आगे वाला द्वार होता है जो आपके लिए घर है। जब आप द्वार पर होते हैं, ये मेरा घर है, आप उस आगे वाले द्वार की ओर इशारा करके कहते हैं ये मेरा घर है, तो द्वार बहुत महत्वपूर्ण है। तो वो जो द्वार बन गया है, उस तक पहुँचने के लिए जो नहीं है, हम उसे भी शिव कहते हैं।
तो इस खोज का क्या तुक है? तुक यह है कि अगर आप स्रोत की प्रकृति को जानते हैं और अगर आपके पास समय और झुकाव है तो आप हर चीज की प्रकृति को जान लेते हैं। अगर आप किसी चीज को जानते हैं तो आप केवल उसी चीज को जानेंगे, पर अगर आप कुछ नहीं को जान लेते हैं तब सब कुछ जानना संभव है। तो यही खोज इस संस्कृति का आधार है। ये खोज करने की भूमि है, न कि बस मान लेने की। ये भगवान रहित धरती है। यहाँ कहीं कोई एक भगवान नहीं है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है, हमें भगवान बनाने की तकनीक आती है। खैर, इस तरह के शब्द मौजूद हैं। जब हम किसी को भगवान कहते हैं तो आपको समझना होगा कि भगवान भगवान शब्द मूल रूप से भज से आया है, जिसका मतलब है वो जिसे आप प्रेरित हों, जिसका आप आदर करते हैं, वो जो महान है। तो अगर कोई इंसान या कोई पेड़ या कोई पहाड़ हमें महान लगता है तो हम उसे भगवान कहते हैं, क्योंकि वो मेरे द्वारा आदर देने योग्य है। कोई भी चीज जो आपको गहराई से प्रभावित करती है आपका भगवान बन जाती है। जब हम भगवान कहते हैं तो हम ऐसे किसी की बात नहीं कर रहे हैं जो वहाँ ऊपर स्वर्ग में बैठा है और जिसे यहाँ हर चीज को मैनेज करना आता है। नहीं, अगर आप इस धरती के इस इतिहास को पलट कर देखें तो आप निश्चित रूप से ये जानते हैं कि भगवान को चीजें मैनेज करनी नहीं आती।
ஹலோ
आप अपने जीवन को भगवान के हाथों में सौंप कर यह कहने को तैयार हैं कि जैसी आपकी मर्जी है कीजिए? नहीं, जो चीजें आपके हाथ में नहीं हैं उन्हें आप उनको देने के लिए तैयार हैं। जो आपके हाथ में हैं, आपका पैसा जरा मंदिर के बाहर फेंक कर आइए, मैं भी तो देखूं।
No.
जो आपके पास नहीं है वो जरूर आप, बहुत सारे लोग मेरे पास भी आकर कहते हैं सद्गुरु,
உசிறு கொடுத்துருவேன் சத்குரு. ஐயோ உசிறு விட வேண்டாப்பா.
इसका मतलब है सद्गुरु मैं अभी यहां आपको अपना जीवन दे देना चाहता हूं सद्गुरु। अरे नहीं नहीं नहीं, रुक जाइए, हाँ, इसको अपने पास रखिए। अगर आप इसको वहां अपने पास रखें और फिर अपने आप को मुझे सौंप दें तो मुझे पता है उसका कैसे उपयोग करना है। अगर आपने जान दे दी तो मैं उसका क्या करूंगा?
तो ये उस तरह की संस्कृति नहीं है। ये खोज करने वाली संस्कृति है। और जिस भी तरह से आप खोज करना चाहें, उसका बड़ा सम्मान किया जाता है। आप इसे बड़े स्थायी और अच्छे ढंग से खोज सकते हैं, या फिर पागलपन के साथ भी। चाहे जैसे भी आप खोजें, जब तक आप खोज रहे हैं, इस संस्कृति को वो स्वीकार्य है। यहाँ इस देश में इसके बड़े ही व्यवस्थित तरीके हैं इस धरती पर। और साथ ही बिल्कुल वाइल्ड तरीके भी हैं। यहाँ अघोरी हैं, यहाँ तांत्रिक हैं, यहाँ तरह तरह के लोग हैं, क्योंकि यहाँ कुछ भी वर्जित नहीं है जब तक कि आप खोज रहे हैं, जब तक कि आपका उद्देश्य जीवन के अंतरतम को छूना है, उस जीवन को जो कि आप हैं, ये जानते हुए कि जीवन का मूल कहीं और, किसी और गैलेक्सी के केंद्र में नहीं है, बल्कि जीवन का मूल हर जीवन के अंदर है। चाहे आप एक आदमी हो, औरत हो, जानवर हो, चाहे आप एक चींटी ही हो, जीवन का मूल भीतर है या आपके भीतर ही है। आपको बस इतना करना है कि उसे खोजना है। आपको बस इतना करना है कि उस तक पहुँच बनानी है। आपको इसका आविष्कार नहीं करना है, आपको उसे बनाना नहीं है, आपको बस उस तक पहुँच बनानी सीखनी है। जीवन घटित हो ही नहीं सकता जब तक कि उसका स्रोत उसके भीतर धड़क ना रहा हो, उसके बिना यह हो ही नहीं सकता। तो आज इंसान की बुद्धि अब पूरी तरह से तो नहीं, पर फिर भी उससे कहीं ज्यादा सक्रिय है, जैसे कि ये 500 साल पहले हुआ करती थी, या 300 साल पहले, या यहाँ तक कि 100 साल पहले भी। अब समय की रूढ़ियों से ये उतनी प्रभावित नहीं रह गई है। ये रूढ़िवादी नीतियाँ धर्म की हो सकती हैं, या हाल फिलहाल की प्रचलित राजनैतिक विचारधाराओं की हो सकती है, या फिर किसी स्थानीय फिलॉसफी की हो सकती है। समय समय पर इंसानों पर अलग अलग चीजों ने शासन किया है। ये पहली बार है कि मानवता के इतिहास में बुद्धि, इंसानी बुद्धि अब उतनी स्थान की रूढ़ियों द्वारा या हाली समय की विचारधाराओं द्वारा प्रभावित नहीं होती जितनी ये अतीत में हुआ करती थी। मुझे लगता है कि अगले 15 से 25 सालों में ऐसा और भी कहीं ज्यादा होगा, जहाँ इंसानों की मान्यताओं का सिस्टम बहुत ही कमजोर पड़ जाएगा। लोग केवल उस हद तक विश्वास करेंगे जितना जरूरी है। अभी से ऐसा हो रहा है,
Hello?
केवल उस हद तक जितना जरूरी है, बाकी सब आपके हाथ में है। आप किसी पर विश्वास नहीं करते। मैं इसको बढ़ावा नहीं दे रहा हूं, पर यह एक अच्छी शुरुआत है।
कि आप ये समझते हैं, कहीं ना कहीं आप ये समझते हैं कि जब तक मैं इस जीवन को अच्छे से नहीं संभालूँगा, ये काम नहीं करेगा। इसका मतलब है कि आप समझते हैं कि मेरा जीवन मेरा कर्म है, आप हिंदू बन रहे हैं। तो आपको ये समझना चाहिए कि हिंदू कोई वाद नहीं है, हिंदू कोई धर्म नहीं है, हिंदू जीने का कोई एक विशेष तरीका नहीं है जैसा कि लोग बताने की कोशिश कर रहे हैं। हिंदू एक भूमि है। भूमि की वजह से लोग हिंदू हो गए, लोगों की वजह से सभ्यता हिंदू बन गई और सभ्यता की वजह से ये देश हिंदुस्तान बन गया। तो ये समझना ज़रूरी है कि जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, अगर इंसान की बुद्धि को डर के प्रभाव से मुक्त कर दिया जाए, अपराध बोध के प्रभाव से मुक्त कर दिया जाए, या हद से ज़्यादा लालच के प्रभाव से मुक्त कर दिया जाए, तब आप एक हिंदू बन जाएँगे। या हिंदू का शायद आपके मन के अंदर अर्थ बड़ा सीमित संदर्भ हो कि ये खास तरह के लोग होते हैं। नहीं नहीं, चलिए इसे ऐसे देखते हैं। इसको sanatan dharma बोला जाता है। सनातन शब्द का अर्थ है शाश्वत।